नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थित हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों आज का हमारा टोपिक है लहसुन से ज़्यादा ताकतवर होता है अंकुरित लहसुन वैसे तो आप सभी जानते हैं कि लहसुन बहुत ही खुरकारी होता है लेकिन वहीं लहसुन अगर अंकुरिद हो और तब आप उसका सेवन करें दोस्तों तो इसके गुनों में कई गुना इजाफा हो जाता है आईए आज हम इसी से रिलेटेड बातों को जानते हैं दोस्तों कि वो किस प्रकार से हमारे लिए लाप्रत सावित होता है एंटी ओक्सिडेंट जादा होता है लहसुन की अपेक्छा अंकुरित लहसुन में दोस्तों जेहां दोस्तों एंटी ऑक्सिडेंट गुण होने से सबसे पहले क्या होता है दोस्तों कि हमारे शरीर की जो भी रोग प्रतिरोधक शमता है वो इंक्रीज हो जाती है दोस्तों बढ़ जाती है जिसकी वज़र से हम कई सारी बीमारियों से होने वाली यानि कि संभावित बीमा तो वो जल्दी ठीक हो जाती है दोस्तों इम्म्यूनिटी सिस्टम का मजबूत होना इसके लिए जरूरी होता है दोस्तों और ये अंकुरित लहसुन में बहुत अच्छे मात्रा में पाया जाता है दोस्तों इंटी ओक्सिडेंट ज्यादा होने की वज़से ये दिल के लिए बेहदलावकारी होता है दोस्तों बलड को हरिदय तक पहुचाने में मदद करता है अंकुरित लहसुन जिहां दोस्तों इसमें इंटी ओक्सिडेंट गुन होते हैं जिसकी वज़से बलड दिल तक आसानी से पहुच पाता है दोस्तों तो दिल की बीमारी जो भी होती है उस दोस्तों ध्यान से सुन लिजिए कैंसर से ये बचाता है अंकुरित लहसुन कैसे कि फाइटो नियूट्रियंट्स होता है इसमें दोस्तों अंकुरित लहसुन में जो कि कैंसर को शिकाओं को शरीर में बढ़ने से या पनपने से रोकता है दोस्तों तो इस प्रकार से आपको अगर कैंसर का खत्रा है तो वो टलता है अगर किसी को कैंसर हुआ पड़ा है तो उसके सेल्स को बनने में मदद नहीं करता है यानि कि बनने से रोकता है दोस्तों जिसके वज़र से आपका कैंसर जल्दी ठीक हो सकता है नमबर थर्ड तो अच्छा की जुरियों से बचाता है जिहां दोस्तों आपकी अगर पुरानी यानि कि मृत को शिकाएं जो हैं उनको जीवित करने के लिए अंकुरित लहसुन बहुत कारगर उपाय है दोस्तों जिहां दोस्तों अगर आप अंकुरित लहसुन का योज करते हैं तो आपकी मृत को शिकाएं हट करके और नई को शिकाएं बन जाती हैं जो कि आपके चेहरे या फिर स्कीन की जुरियों को गायाव कर देती हैं नंबर फोर दोस्तों इम्मुनीटी को बढ़ाएं जिहां दोस्तों जो सबसे पहले मैंने बोलना स्टार्ट किया था इम्मुनीटी सिस्टम को डेवलप करें और इम्मुनीटी सिस्टम डेवलप होने से क्या होता है दोस्तों कि आपके शरीर में कोई भी संक्रमर संबंधि विमारी जल्दी एंटर नहीं कर पाती है या फिर अगर कोई रोग है आपको विमारी है आपको तो उससे जल्दी उबर जाते हैं अगर इम्मुनिटी सिस्टम आपका बेहतर होता है तो दोस्तों और ये अंकुरित लहसुन में बहुत प्रचूर मात्रा में पाया जाता है दो और ये अंकुरित लहसुन के फाइदे से संबंदित जानकारिया दोस्तों अगली बार हम आप सभी से झुडएंगे कुछ एक और महत्वपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों